नमस्कार दोस्तों, बद्रीनाथ मंदिर के बारे में आप सभी जानते होंगे। उन्हीं से प्राचीन और प्रसिद्ध मंदिर आदि बद्री कहा जाता है। उनसे प्राचीन मंदिर के रूप में आदि बद्री को जाना जाता है। कहा जाता है कि बद्रीनाथ में यात्रा करने से पूर्व आदि बद्री में भगवान विष्णु की प्रतिमा चार से पाँच फुट ऊंची बताई जाती है। इनके हाथ में क्रमशः कमल पुष्प, गदा, चक्र व शंख है। यह प्रतिमा काफ़ी प्राचीन मानी जाती है। इन सभी के बारे में हम आज की वीडियो में बात करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल का बटन भी जरूर ऑन कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल का लक्ष्य न सिर्फ आपका मनोरंजन करना है बल्कि आपको उत्तराखंड की संस्कृति से जोड़ना इस चैनल का मुख्य उद्देश्य है। तो आइए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। भगवान विष्णु का यह प्रसिद्ध और प्राचीन मंदिर आदि बद्री के नाम से जाना जाता है। यह devbhoomi uttarakhand के चमोली जिले में स्थित है। यह मंदिर कर्णप्रयाग से 17 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह मंदिर बद्रीनाथ से भी प्राचीन मंदिर के रूप में जाना और पूजा जाता है। यहाँ भगवान विष्णु के सबसे प्राचीन मंदिरों में से एक माना जाता है। चांदपुर से तीन किलोमीटर दूरी पर स्थित यह मंदिर रोड के किनारे पर ही स्थित है। मंदिर के नज़दीक ही एक नदी बहती है जिसे नारायण गंगा या उत्तर वाहिनी के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि यह भगवान विष्णु के चरणों को धोती है। इस मंदिर को नारायण मठ के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, पौराणिक मान्यताओं के अनुसार कहा जाता है कि पांडवों ने इस प्रसिद्ध मंदिर का निर्माण स्वर्ग को जाते समय करवाया था, लेकिन भारत के पुरातत्व विभाग द्वारा यह बताया जाता है कि इस मंदिर का निर्माण आठ से ग्यारहवीं शताब्दी में कत्यूर वंश के राजाओं ने करवाया था। भगवान विष्णु के इस पावन धाम को में अलग अलग सोलह मंदिरों का समूह है, जिसमें से वर्तमान में चौदह ही मंदिर बचे हैं। दो मंदिर क्षतिग्रस्त हो गए। इन मंदिर समूह में सबसे प्रमुख मंदिर भगवान विष्णु का माना जाता है, जिसमें भगवान विष्णु अभंग मुद्रा में स्थापित हैं, जिनके हाथ में क्रमशः कमल पुष्प, गदा, चक्र व शंख है। यह प्रतिमा चार से पाँच फुट ऊंची है। यह भगवान विष्णु की सबसे प्रसिद्ध और प्राचीन प्रतिमा भी इसको माना जाता है। यहाँ अन्य कई देवी देवताओं के मंदिर भी स्थापित है, जिनमें भगवान शिव, हनुमान, भगवान राम लक्ष्मण, माँ सीता, माँ पार्वती, अन्य कई ऐसे मंदिर स्थापित हैं। लेकिन भगवान विष्णु के मंदिर के समीप ही इसमें उनके जो वाहन गरुड़ था उनका मंदिर भी स्थापित है। यह एक प्रमुख जो चीज़ें हैं इस मंदिर में आपको देखने को मिलती है। दोस्तों, devbhoomi के अन्य मंदिरों की तरह आदि बद्री के कपाट भी शीतकालीन के लिए बंद हो जाते हैं, जो कि आने वाली मकर संक्रांति के दिन खुलेंगे। आप भी जरूर दर्शन करने पहुंचे आदि बद्री के। दोस्तों, ये थी जानकारी सबसे प्राचीन और प्रमुख जो प्रतिमा भगवान विष्णु की है और उनके मंदिर के बारे में आज की वीडियो में मैंने आप सभी को बताने की कोशिश की। उम्मीद करता हूं आप सभी को वीडियो जरूर पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक जरूर। उत्तराखंड के इतिहास और संस्कृति से जुड़ी ऐसी ही वीडियो पाने के लिए चैनल को subscribe जरूर करें। जुड़े रहे devbhoomi india के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।